यहाँ पे हमारा माइक कराब हो गया और पबलिक मीटिंग करना मुश्किल है यह, बिल्कु जी. राहूल गादी अखिलेश यादो के बीच बाचित का वीडियो हो गया लिग ये वीडियो तेजी से अब वायरल होने लगा है दरसल राहुल गादी अखिलेश यादो उत्तर परदेश के राजनीतिक हालात पर चर्चा कर रहे थे ये वीडियो बन गया और वीडियो अब लीक हो गया है दरसल इस वीडियो को खुद राहुल गादी ने बनवाया है अकलेस यादो और राहुल गादी उत्तर प्रदेश में चुनावी जनसभा को स्वंबोधित करने पूँचे थे भीड इतनी ज्यादा गर्मी इतनी ज्यादा कहा जा रहा है कि भीड और गर्मी के बावजूद अकलेस और राहुल ने वहाँ पर मौजूद लोगों को स्वंबोधित नहीं कर पाया अब जब राहुल गादी ने कहा कि माईक खराब हो गया इस भीड को कैसे समझाया जाए कैसे बताया जाए बिना संबोधन के ही दोनों हेलिकॉप्टर से उड़ गया लेकिन इस बीच राहुल गादी का एक आइडिया सुर्खियों में है चर्चा में है दरसल जब चुनावी बंच पर माईक खराब हो गया तो राहुल गादी ने कहा कि आज हम पहुँचे और हमारा माईक खराब हो गया ऐसा करते हैं कि हम और अखलेस जी आप मिलकर हम लोग उत्तर परदेश के राजनितिक हलात पर चर्चा करते हैं अखलेस यादों ने कहा कि ये बिल्कुल ठीक होगा और बाद में इससे हम लोग सोसल मिडिया पर जारी कर देंगे जिससे लोगों को वरिजिनल बाते मालुम पड़ेगी इस बीच अखलेस यादों ने बताया राहूल गांधी को कि कब-कब समझवादी पार्टी ने संविधान और देश की रक्षा के लिए उत्तर परदेश के विकास के लिए कॉंग्रेस पार्टी के साथ समझावता किया है साथी साथ राहूल गांधी ने भी अकलेस यादों का समर्थन मिलने से खुसी जदाई कहा कि जिस तरीके से कारेकरता आपसन मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं ये बता रहा है कि उत्तर परदेश की असी में से 79 सीटे समझवादी पार्टी इंडिया का डिबंदन कॉंग्रेस के साथ जो है वो जीत रहा है एक सीट क्विटो पर लड़ाई है राहूल पूछ रहें कि एक क्विटो क्या है ये तो बिदेशी नाम है अकलेस कर रहे हैं जब मोधी जी पहली बार चुनाव लड़ने वरार आशी को क्विटो बोलकर संबोधित कर रहे हैं ये दोनों ही नेताओं का वीडियो अब तेजी से वाइरल हो रहा है खुब चर्चा में भी ये वीडियो है क्या जा रहा है कि राहूल और अखिलेस जहां भीड को संबोधित नहीं कर पाए उससे ज्यादा वो इस वीडियो क को सेयर करके सोचल मेडिया पर लोगों तक अपनी मैसेज पहुंचा रहे हैं राहूल का दिमाग अखिलेस का आइडिया देखिए कितना कारिगर होता है इस चुनाओं के नतीजों पर यहां पर हमारा माइक कराब हो गया और पॉब्लिक बीटिंग करना मुश्किल लगा जी बिलको ठीक बात है तो मैंने सोचा कि हम दोड़ा यूपी के बारे में बात्चीव कर लें और आप अपना पर्स्पेक्टर हमें बताई है हम आपको अपना पर्स्पेक्टर बताते है तोरी दिस्केशन करते हैं ठीक बात है मैं सबस्का हो कि जब माइक खराब हो गया हम दोड़ा बात करेंगे वो रिकॉर्ड हो करके जाएगी तो लोग बैतर और अच्छा सुन देगा और अच्छा अच्छा रिजल्ट आएगा और कि वी सोचल मीडिया से वेल कनेक्टेड ह तो सब लोगों को जानकारी मिल जाएगी कि हम और आप क्या बोलने है यूपी जो 80 सीटे तेरा है इसमें 79 सीटे समाजबारी पार्टी कॉंग्रेस इंडिया गडबन दिन जीत रहा है एक जो क्यूटो है उसमें हम और आप लड़ाई में हैं और इस पार क्यूटो नाम कैसे जपान माला हैं यह क्यूटो क्यूंकि जो प्रदान सांसर्थ है उन्हां सपना दिखाź है था काशी के लोगों को कि दुन्या की सबसे बेतर कुछली बनेगी क्यूंतों बनीने भनी तकाशी की लोग काश्ट ओंकीभ करेंगे प्रोड किो समढ़िय। और आपने देखा, हम सब ने देखा, कि UP को नरेंदे मोधी जी ने बेरोजदारी का सेंटर बना दिया है और इतनी बेरोजदारी की है, ये जितने मच्छे दिखाई दे रहे हैं ये जो अगनी वी या पेपर निक जिसकी बज़े से इसे नौकरी देनी बिली है और ये सब रोजगार नोकरी चाहते हैं बीजेपी ने जो जूटे सपने दिखाए थे इन्वेस्टमेट मीट के जो जूटा सपना दिखाए था डिफेंस एट्वो का जो सपने बेचे थे जी टूंटी रहे लेकिन इन नोड़वानों को जो नोकरी मिली ना रोजगार मिला आज ये खाली हाथ हैं तो इसलिए हमें और आप फिल बिलके जो आपने कहा जो इंडिया का डूंटर कह रहा है कि तीर साथ बच्चा के नोकरी दी जाएगी उस दिशा में हम लो काम करेंगा और पहली नोकरी पकी स्वीम जिसके माधियम से हर ग्रैजुएट को नोकरी का अधिकार बहतरीन प्रेनिंग और बैंक अकाउंट में तो एक राफ हुपेस साल के आपने लोट किया कि मोदी जी खड़ागर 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 को ने शुरू करती है आपके खड़ागर खड़ागर के बाद वो रटारग़ खड़ागर खड़ागर कर रहे है अच्छा इन के बाद बताईए हमजे लliWow City है थोला आप अपने पाको के पारे में मुझे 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 ल्याम से आजई के ऑड़े मुझे आपने उनसे क्या सीखा? नेटा जी और उनके साथ से लोग बिल्को जमीनी राभीव करते रहे हाना कि नेटा जी खुछी पेल्वान, उगाउहों के थे तो मैं खुछी न करपा है जीवन में क्युकि मैं ब्रेटी स्पुल में चलागया, कुछी न करपा है लेकिन नेता जी किसी ने धर्दी पुक्र बोले गए हैं कि वो जमीन की बात को सुमस्तिक है धर्दी पर जो लोग इनकी क्या भावना है उसको लेकर के वो आगे बहाना चाहते थे और आपका इस छेश से और इस शेयर से आज का लगाब नहीं है मैंने कितने सालों पर ना लगाव है जो इमोशनल कनेक्टाथ का इस शेयर से है वो शाहिद और किसी राजनेतिक परिवार का नहीं होगा तो नेता जी से उनका हाड़वर्ट और अपने लक्ष के लिए लगातार काम कते रहना जो गेर बनाबरी की लड़ाई दॉक्टर रामन और लुया यहीं लड़े थे हाना कि हमारी आप की विचार धारा की तक्राव रहा लेकिन हमारे ग्रिक्तिकत या जो सिद्धान्त में क और करीब रही समाधवादियों थे बट मुझे लगता है कि अब एक नई तरीके के पाक्षिप बन ली है क्योंकि जो इस बार हमारा कोपरेशन है शायद पहले ऐसा कोपरेशन नहीं हुआ है मतलब बिलकुल सब जुड़ गया है अच्छा यह है कि जितना उन्होंने कहा दो जुड़ी उतना यूगा आपसे हमसे इंडिया के बन से और जुड़ गया है कि यह नैचुनल आलाइंस है और नैचुनल आलाइंस इसके लोग रिए है लोग प्यासूत कर रहे है कि वो चाहते कि नौपरी और रोजगार मिले बड़ी भावना है कि हमसे आपसे यह यूद क यह जाई की चोट सबसे जादा इन लड़कों को लगती है। हमारी तिंकिंग है और आप की भी है कि यह जो 22 लोगों को अरेंद्र मोदी जी ने पूरा गपुरा धन पकड़ा है। उसको ठीक करने के लिए जो हमारे युगा हैं, माताय बहने हैं उनको डायरेक्ट बैंक अकाउंट में पैसा देना है। देखे यह जो लोगों के पास पैसा पहुंचने से जो अर्ध प्रवस्ता को लाग मिलेगा। मैं समस्ता हूँ, इनका भागी में बनेगा और देश के अर्ध प्रवस्ता भी बैतर होगी। यह जुरुनी स्कीम है के इनके अकाउंट में पैसा पहुंचे, इससे बुड़ा बहुत जीवन इस तर इनका भी अच्छा होगी। नरें मोगी भी डिबेट से क्यों रखते है। क्योंकि वो सच का सामरा नहीं करता चाहा। पूरा उनका जूटका कुपारा है। वो बीजेपी और बीजेपी के लोग मन मर्जी से चलते हैं। अपनी मर्जी से चलते हैं। और उनको लगता है कि डिसकशन की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि वो सब कुछ जानते हैं। जितना डिसकशन होगा। जितने विशार एक दूसरे को हम सुनेंगे और एक दूसरे पर भरुता करेंगे। उतना हमारा लोगतर मजमूत होगा। यह बीजेपी के लोगों ने लगेवल हमारी जान को ख़द्रा पैदा किया है। और इसका नतीज़ा दिख रहा है कि चाइना हमारी जमीन के अंदर आ गया। यह बेरोदगारी भटी जा रही है। जो प्रडक्शन होता है वो नहीं हो रहा है। और पूरा पूरा एक्स्टॉर्शन, ED, CBI यह लोग मतलब एक्स्टॉर्ट करने हैं। कई बार सुनने को मिलना है और सरकार स्वीकार नहीं कर रही है। लगदा कि हमारी सीमा असुरुचित हो गई। और ना चलके आसपास यह सीमा जो चीन से छू रही है वो बहुत असुरुचित हैं। तो चीन से जहां हमारा सिमाओं का खतरा है, वहीं चीन से हमारे बजार को भी खतरा है, तो कहीं ने कहीं हम लोगों को अपनी manufacturing economy और manufacturing economy को बढ़ाबा देना पड़ेगा. और ये जो schemes है, पहली नौकवी, पक्की और महारयक्ष्णी ये manufacturing system को, economic system को jump start करने के तरीके हैं. ये बहुत अच्छा jump start होगा, इसको अगर focus हो करके, IIT, Polytechnic, Engineering Colleges को, इन सब को ecosystem में लाकर के, मैं समझता हूँ, यूगा नौधमाना को अच्छी नौधरी और रोजगार मिल पाएगा. और हमारा लक्ष है, कि सब हर जात को भागेदारी मिले, space मिले, हर institution में, business में, education के system में, तो वो हमारा हम दोनों का लक्ष है. बिल्कुल, और क्योंकि जो बात समी दल कहते थे, आज इंडिया गड़बंदन कॉंग्रेस भी कह रही है, कि समाज एक नहाए जरूरी है, जाती जहना जरूरी है, देश के लिए ये बड़ी चीज है, जो दुनिया में, अमरीका है, यूरोप है, अपने उन योगों के पनोर्मा ग्रुप, जो सोचता है, वो करता है, आपके अपने सपनों का आश्याना, ये लो मुमीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे, जॉब छोड़ दिया है, मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या, मा बाबुजी क्या बोलेंगे, इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाए, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया, अरे लोन अप्रूव हो गया, वो तो ठीक है, लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहा, अपना घर भी तो नहीं है वहाँ, इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हो, अपने पुर्णिया में घर ले लिया है, पुर्णिया के e-homes panorama में, पुर्णिया में panorama ग्रूप लेकर आये हैं, e-homes panorama, बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्यादुनिक सुविधाओं के संग, अड़े अड़े, आप क्य और मिठाईल रीदिफाइंट